Good morning class. Today we will start your next exercise 11.3 page number 102 में दी गई है बेटा। 102 को आप ओपन करिएगा और क्वेश्चन रीड करिए। देखिए question number 1, Suman bought a pen for rupees 15 and sold it for rupees 17. Find his gain percent. क्या कहता है बेटा कि आ, सुमन ने एक क्या लिया है, पेन लिया है, कितने का, फिफ्टीन रुपीज़। तो ये उसका क्या हो गया, सीपी हो गया। और उसने सोल्ड कितने में किया है, सोल्ड किया है सेवनटीन रुपीज़। तो देखिए बेटा आपको देखने से पता चल रहा है उसको क्या हो रहा है, दो रुपये का प्रॉफिट हो रहा है। तो आप इस क्वेश्चन में करेंगे CP of pen rupees fifteen, SP of pen seventeen rupees. तो आपका प्रॉफिट कितना हो गया, प्रॉफिट आप किस तरीके से निकालते हैं, एसपी में से सीपी को, एसपी में से सीपी को माइनस करके, यानी कि सेवनटीन माइनस फिफ्टीन, तो कितना हो गया, टू रुपीज़। अब आपको इस क्वेश्चन में निकालना है गेन परसेंट या फिर प्रॉफिट परसेंट। एक ही होता है बेटा, गेन परसेंट और प्रॉफिट परसेंट। किस तरीके से निकालते हैं आप लोग, profit upon CP into hundred. ठीक है बच्चे, अब इसमें आप इनकी वैल्यू पुट करेंगे। प्रॉफिट आपको है टू रुपीज़ का, सीपी आपकी है फिफ्टीन इंटू हंड्रेड। ठीक है, अब आप टू को हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे, टू हंड्रेड अपॉन फिफ्टीन। समझ आई बात? टू हंड्रेड अपॉन फिफ्टीन को आप पहले लोएस्ट में कन्वर्ट कर लीजिए, थ्री से फाइव से इसको डिवाइड कर दीजिए, फोर्टी आएगा और यहाँ आएगा थ्री। तो जब आप इसको मिक्स में चेंज करेंगे तो आएगा thirteen whole one upon three percent. ठीक है, ये आपका हो गया क्वेश्चन नंबर वन, यानी कि thirteen whole one upon three percent इसका प्रॉफिट परसेंट हो गया। Question number two, Rahman bought a radio for rupees seven fifty. ठीक है, तो रहमान ने एक क्या खरीदा, एक रेडियो खरीदा। ठीक है, रेडियो कितना खरीद, कितने का खरीदा, सेवन फिफ्टी का। ठीक है, तो और उसके बाद वो कहते हैं कि and spend rupees thirty five on the transportation, means खर्चा उसका कितना हुआ, थर्टी फाइव उसको लाने में, वो आपका हुआ थर्टी फाइव, राइट। तो आ, और वो बता आप, तो आपको ये कह रहा है then he sold it, then he sold it for seven sixty five rupees, find his loss percent और गेन परसेंट। देखिए बच्चे, अब इस क्वेश्चन को कैसे करेंगे। अब आपका सीपी है आ, कितना, सेवन फिफ्टी, उसके बाद ट्रांसपोर्टेशन कितनी खर्च हुई है उसमें, मनी ऑन ट्रांसपोर्टेशन। तो बेटा जो ट्रांसपोर्टेशन जो उसकी आप उसकी खर्च हुई है वो भी आपको सीपी में ऐड करनी होती है, वो हो गई आपकी थर्टी फाइव। तो सीपी आपका कितना हो गया, सेवन फिफ्टी में हम थर्टी फाइव को ऐड करेंगे। जब हमने इसको ऐड किया तो कितना आ गया, देखिए फाइव एट सेवन, यानी कि सेवन एट्टी फाइव क्या हो गया उसका सीपी। और उसने कितने में सोल्ड करी है, एसपी, यानी कि सोल्ड का मतलब एसपी कितनी है वो आपको दी गई है रुपीज़ सेवन सिक्सटी फाइव, ठीक है। तो अब देखिए, देखने से पता चल रहा है आपको क्या हुआ, उसको लॉस हुआ है। लॉस किस तरीके से निकालते हैं, क्योंकि एस, एस पी कम है और सी पी ज़्यादा है, तो आप सी पी में से एस पी को, सी पी में से एस पी को माइनस करेंगे, मीन्स सेवन एट्टी फाइव में से माइनस किया सेवन सिक्सटी फाइव, तो you will get twenty rupees. Then you will find out the loss percent, right बच्चे। लॉस परसेंट निकालने का formula loss upon C P into hundred. अब लॉस आपका ट्वेंटी है, सी पी आपका है सेवन एट्टी फाइव इंटू हंड्रेड, ठीक है। अब आप देखिए, या तो आप ट्वेंटी और सेवन एट्टी फाइव को लोएस्ट टर्म में कन्वर्ट कर लीजिए, या ट्वेंटी को हंड्रेड से मल्टीप्लाई, दो कैसे भी आप कैलकुलेशन, या तो आप इसको लोएस्ट टर्म में कर लीजिए। अगर आप, अ, twenty, अ, अपॉन सेवन एट फाइव को अगर आप, अ, लोएस्ट टर्म में करेंगे, देखिए बच्चे, जब हमने इसको लोएस्ट में करा तो ये कितना आ गया, four upon one fifty seven into hundred, यानी कि हमने इसको फाइव से ऊपर नीचे डिवाइड कर लिया, तो ये आपका आया four hundred upon one fifty seven. फिर हमने इसको डिवाइड किया तो आपका आया two point five four percent. तो ये आपकी क्या आ गई, ये आपका आ गया loss percent, question number two का आंसर, ठीक है बच्चे। Loss percent is equal to हो गया two point five four percent. समझ आई बात। अब देखिए question number three, question number three क्या है बच्चे, क्वेश्चन नंबर थ्री है आपका, देखिए बेटा आपका क्वेश्चन नंबर टू है, Appu bought an old car for rupees, कितना, one lakh fifteen thousand and spend in fifteen thousand on its repair, then he sold it for rupees one lakh thirty five thousand, find his gain percent. देखिए अब आपने करना है कि ओल्ड कार की आपको सीपी है one lakh fifteen thousand, money कितनी स्पेंड हुई है उसकी रिपेयर में फिफ्टीन थाउजेंड, तो आप सीपी क्या करेंगे, इन दोनों को ऐड कर देंगे, one one five zero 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 और फिफ्टीन थाउजेंड को हमने क्या कर दिया, ऐड कर दिया। जब इनको ऐड किया तो आया one three zero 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 zero, यानी कि कितना हो गया आपका वन लाख थर्टी थाउजेंड, ठीक है, वन लाख थर्टी थाउजेंड ये आपकी सीपी आ गई। अब आपको एसपी कितनी दी गई है बेटा, एसपी ऑफ कार उसने कितने में सोल्ड किया है, rupees one lakh thirty five thousand, यानी कि आप देखने से पता चल रहा है उसको प्रॉफिट हुआ है, तो प्रॉफिट आप निकालेंगे पहले कैसे, सीपी में से एसपी को माइनस करके, सीपी में से एसपी को माइनस करिए, ये आपका आया कितना सॉरी बच्चे, यहाँ पर आएगा S P minus C P, ठीक है। एस पी आपका है one three five zero zero zero, minus किया one three zero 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 zero. जब आपने इसको माइनस किया तो आपका कितना आ गया, देखिए जब आपने इसको माइनस किया तो आपका आया बेटा फाइव थाउजेंड रुपीज़। क्या आ गया ये आपका प्रॉफिट। तो अब आपको प्रॉफिट परसेंट निकालेंगे। सो प्रॉफिट परसेंट का फॉर्मूला आपको मैं बता चुकी हूँ बेटा पहले भी, is equal to what, profit आपका है फाइव थाउजेंड, सी पी आपका हो जाएगा thirteen thousand, thirteen thousand into hundred, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, थ्री ज़ीरो से थ्री ज़ीरो कैंसिल हो गई, यहाँ पर आपका कितना रह गया, यहाँ आपका आपका रह गया फाइव हंड्रेड से क्या फाइव हंड्रेड अपॉन थर्टीन, ठीक है। जब आप इसको क्या करेंगे, जब इसको आप डिवाइड करेंगे, यहाँ पर बच्चे एक और ज़ीरो आएगी, ठीक है। तो ये तीन ज़ीरो कैंसिल हो गई इससे और एक ज़ीरो इससे भी कैंसिल हो गई, तो यहाँ पर आपका सिर्फ कितना रह गया फिफ्टी, फाइव हंड्रेड नहीं fifty, fifty upon thirteen, thirteen. जब आप इसे मिक्स में करेंगे three whole eleven upon thirteen percent. आई बात समझ में बेटा? तो ये आपका हो गया।